यूपी में निकाय चुनाव की रणभेरी बज चुकी है, नामांकन की प्रक्रिया जारी है, लेकिन इस बीच दल बदल का खेल भी खूब हो रहा है। बीजेपी और समाजवादी पार्टी के बीच आपस में खूब नेता कोई इधर जा रहा है, कोई उधर आ रहा है, लेकिन इस बीच बीजेपी में एक बड़ी गुटबाजी नजर आ रही है और ये गुटबाजी सबसे बड़ी नजर आ रही है पूर्वांचल में। जी हां, जो प्रयागराज बीते काफी दिनों से अतीक अहमद को लेकर चर्चा में है, वहीं दूसरी तरफ प्रयागराज अब बीजेपी की गुटबाजी को लेकर के भी चर्चा में है, क्योंकि यहां के नेता और कैबिनेट मंत्री नंद गोपाल नंदी नाराज बताए जा रहे हैं। उनकी नाराजगी की सबसे बड़ी वजह है उनकी पत्नी का टिकट कट जाना, क्योंकि वो दो बार से लगातार मेयर हैं और इस बार बीजेपी ने उनका टिकट काट दिया है। इसके अलावा बीजेपी ने नंदी के जख्मों पर नमक रगड़ दिया है। जी हां, नमक यूं कि जिस प्रत्याशी को, जो कि समाजवादी पार्टी से पिछले विधानसभा चुनाव यानी साल दो हज़ार बाईस में जिसे उन्होंने हराया था, उसको Keshav Prasad Maurya जो कि डिप्टी सी एम है, उन्होंने उसे पार्टी में ले लिया है, जिसके बाद नंद गोपाल नंदी का मूड खराब हो गया है, क्योंकि पहले एक तरफ जहां वो अपनी पत्नी अभिलाषा के टिकट कटने से नाराज थे, वहीं अब वो सीधे दिल्ली दरबार में आ चुके हैं, जहां वो बड़े नेताओं से मिलने की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने अपनी नाराजगी सार्वजनिक कर दी है। और प्रयागराज में जिस तेजी के साथ पार्टी के अंदर गुटबाजी सार्वजनिक हुई है, उससे तमाम सवाल भी खड़े हो रहे हैं। प्रदेश के औद्योगिक विकास मंत्री नंद गोपाल नंदी साल दो हज़ार बाईस में सपा के उम्मीदवार रहे रईस चंद्र शुक्ल को बीजेपी में शामिल करने से नाराज, क्योंकि उन्हें ही उन्होंने दो हज़ार बाईस में करारी शिकस्त दी थी, जिसके बाद उन्हें मंत्री पद से नवाजा गया था। इससे पहले शनिवार को डिप्टी सी एम Keshav Prasad Maurya ने रईस को बीजेपी में शामिल कराया। उसके तुरंत बाद नंदी ने बयान जारी करते हुए Keshav Prasad Maurya का बिना नाम लिए हुए उन पर हमला बोला। नंदी ने बिना किसी का नाम लेते हुए कहा कि कुछ लोग पार्टी को प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरह चलाना चाहते हैं, उनकी हठधर्मिता से पार्टी को लगातार नुकसान पहुंच रहा है। लोगों का कहना है कि नंद गोपाल नंदी की पत्नी अभिलाषा को मेयर का टिकट ना मिलने से वो पहले से नाराज है और कहा जा रहा है कि महानगर अध्यक्ष गणेश केसरवानी को टिकट दिलवाने के पीछे भी पार्टी का एक धड़ा केशव प्रसाद मौर्य को जिम्मेदार मान रहा है। गणेश केशव के करीबी माने जाते हैं, जबकि नंदी सीट सामान्य होने के बाद भी अभिलाषा को चुनाव लड़वाने की पूरी तैयारी करके बैठे थे, लेकिन उनके इरादों में पानी फिर गया। बीजेपी ने निकाय चुनाव की तैयारियों को लेकर रविवार को प्रयागराज में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसमें डिप्टी सी एम Keshav Prasad Maurya, पूर्व मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह, सांसद रीता बहुगुणा जोशी और केसरी देवी पटेल मौजूद थी, लेकिन नंदी नहीं आए। पता चला कि वो लखनऊ चले गए हैं और सूत्रों का तो ये भी कहना है कि पार्टी ने अपनी पूरी बात प्रदेश और दिल्ली में पार्टी के बड़े नेताओं को बता दी है। रविवार को भी जब Deputy C E M Keshav Prasad Maurya से इस बारे में उनसे पूछा गया तो उन्होंने नंदी को जन्मदिन की बधाई दी और इसके अलावा कोई भी बात बोलने से इनकार कर दिया। लेकिन स्पष्ट यहां पर बात समझ में आ रही है कि केशव और नंदी के बीच में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। नंदी के जानने वाले ये मानते हैं कि पार्टी से उनकी नाराजगी लगातार बढ़ती जा रही। आपको इस नाराजगी की पार्टी की तरफ से एक बात ये भी सामने आई है कि जिस तरीके से पिछले काफ़ी दिनों से नंदी और अतीक अहमद का नाम जोड़ा जा रहा था, अतीक अहमद की बहन ने बाकायदा नंद गोपाल नंदी पर भाई यानी अतीक अहमद से पाँच करोड़ रुपए लेने का आरोप लगाया था, जिसके बाद उनकी और पार्टी के बीच में दूरी बढ़नी शुरू हो गई थी। अतीक अहमद को लेकर तमाम तरह के सवाल पूछे गए, लेकिन नंद गोपाल नंदी ने हमेशा इस बात को टालते ही नजर आए और उन्होंने अब तक कुछ नहीं कहा है। लेकिन ये लोग मानते हैं कि प्रयागराज में अतीक अहमद और नंदी की नज़दीकी रही है और हो सकता है उन्होंने ये पैसे लिए हों। लेकिन इन तमाम आरोपों के बावजूद भी नंद गोपाल नंदी डटे रहे और अब माना जा रहा है कि पत्नी का टिकट काटने के बाद पहली बार उन्होंने अपनी नाराजगी व्यक्त कर दी है। अब देखना है कि भविष्य कहां लेकर के जाता है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ। नमस्कार।